Hello welcome back friends, easy math के यूट्यूब चैनल में पुनः एक बार आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। और फ्रेंड्स आज हम बात करने वाले हैं ओवरऑल रैंक और कैटेगरी रैंक के संबंध में। इससे पहले मैं बता दूं कि हम बात कर रहे हैं प्रयोगशाला रिजल्ट Chhattisgarh का, ठीक है। अगर आपने अभी तक रिजल्ट नहीं देखा है तो रिजल्ट जल्दी ही देख लीजिए और अपना रैंक देख लीजिए, ओवरऑल रैंक देख लीजिए, ठीक है फ्रेंड्स। कुल मिलाकर पदों की संख्या है 1200 पद हैं, ठीक है। उसमें से आपको अपना स्थान सुनिश्चित करना है, ठीक है। आपका सिलेक्शन हो सकता है, नहीं हो सकता है, इसके लिए मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा, ठीक है। इस वीडियो में हम सिर्फ ओवरऑल रैंक और कैटेगरी रैंक की बात करने वाले हैं। कई लोगों को समझ में ही नहीं आ रहा है कि ओवरऑल रैंक क्या है और कैटेगरी रैंक क्या है, तो इसके बारे में आपको स्पष्टता बता देना चाहता हूँ, ठीक है। तो इसके लिए मैं पार्टिकुलर वीडियो ही बना दे रहा हूँ। देखिए एक बात आप ध्यान में रख लीजिए, ठीक है, मैं दोबारा रिपीट नहीं करूँगी इस बात को, कि हम जो रिजल्ट देख रहे हैं वो जशपुर, ठीक है, जशपुर टी कैडर का रिजल्ट है, क्योंकि इसको मैं बार बार अभी बोलने वाला हूँ, है ना। तो इस बार इस चीज़ को मैं एक बार अभी दिखा दे रहा हूँ और दोबारा नहीं दिखाऊंगा, सिर्फ बोलूँगा। जशपुर टी कैडर का फॉर्म है ये, ठीक है, उसी का रिजल्ट है ये। अब बात करते हैं इसका। अब ये ओवरऑल रैंक जो आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, ये रैंक है क्या? क्या ये पूरे Chhattisgarh का रैंक है? और जो कैटेगरी रैंक दिया है ये, ये क्या पूरा Chhattisgarh का कैटेगरी रैंक है? इससे पहले एक बार और बता देता हूँ, जो हम कैंडिडेट का रिजल्ट देख रहे हैं वो एससी कैटेगरी का है, ध्यान रखिएगा, SC category Jashpur T cadre, ठीक है। अब आगे ओवरऑल रैंक यहाँ पर दिया गया है उनतालीस हज़ार सात सौ उनतालीस और कैटेगरी रैंक दिया गया है पाँच हज़ार छियानवे। अब मैं आपको एक बार बता देता हूँ कि जिस अभी जिस समय फॉर्म भरा गया उस समय Chhattisgarh में सत्ताईस ज़िले थे, ठीक है। अब सत्ताईस ज़िलों में से चाहे वो एसटी हो, एससी हो, ओबीसी हो, जनरल हो, सभी लोगों ने जशपुर ज़िले में फॉर्म भरा था होगा, ठीक है। और नहीं भी भरा था होगा तो वो इंक्लूड नहीं होगा इसमें, ठीक है। जशपुर के टी कैडर में पूरे Chhattisgarh से जितने लोगों ने फॉर्म भरा था उनमें से इस व्यक्ति का रैंक है उनतालीस हज़ार सात सौ उनतालीस। इस बात को आप गांठ बांध दीजिए। इसी तरह आप अपना भी रिजल्ट देख रहे हैं तो सेम सेम यही चीज़ है। पूरे Chhattisgarh में से S T, S C, O B C और जनरल मिला के जितने लोगों ने आपके ज़िले के टी या ई संवर्ग में जितने लोगों ने फॉर्म भरा था उनमें से आपका जो रैंक है ये उनतालीस हज़ार सात सौ उनतालीस है, ठीक है। हो, आप समझ गए होंगे आई थिंक, ठीक। अब नेक्स्ट चलते हैं, कैटेगरी रैंक क्या है। कैटेगरी रैंक भी उसी प्रकार है पूरे, जैसे कि इनका कैटेगरी है एससी, तो पूरे Chhattisgarh से, ध्यान रखिएगा, पूरे Chhattisgarh से जशपुर जिले के टी संवर्ग में जितने भी एससी कैंडिडेट ने फॉर्म भरा था उनमें से इस व्यक्ति का रैंक है पाँच हज़ार छियानवे। रिपीट, पूरे Chhattisgarh से अनुसूचित जाति एससी एससी शेड्यूल कास्ट के लोगों ने पूरे जो जशपुर ज़िले में फॉर्म भरे थे उनमें से इनका रैंक है पाँच हज़ार छियानवे, ठीक है। इसी तरह आपका जो भी ज़िला होगा, आप चाहे एसटी हो, एससी हो, ओबीसी हो, ठीक है, इनमें से आपका जो भी ज़िला होगा, ई और टी संवर्ग में जितने लोगों ने आपके ज़िले में फॉर्म भरा था होगा, उनमें से आपका रैंक यहाँ जो कैटेगरी रैंक है वो वही रैंक है, चाहे आप एसटी हैं, चाहे एससी हैं, चाहे ओबीसी हैं, ठीक है। तो ये चीज़ I think आप समझ चुके होंगे, और नहीं समझे होंगे तो वीडियो को थोड़ा सा बैक करिए और फिर से समझने का प्रयास कीजिए, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोज़ में, तब तक के लिए अपनी स्टडी जारी रखें। जय हिंद, जय Chhattisgarh.